नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smartstocktraders मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज दिन है 18 जनवरी 2024। निफ्टी फिर माइनस पॉइंट फाइव वन परसेंट, आधा परसेंट निफ्टी गिर गया है और सेंसेक्स देखेंगे तो पॉइंट फोर फोर परसेंट गिर गया है। Bankbees भी जो है वो minus point eight four percent, एक परसेंट Bankbees भी गिरा है। ठीक है, ये H D F C bank का चार्ट खुला हुआ था, Bankbees गिरने का मैं एनालिसिस कर रहा था। तो देखिए H D F C bank ने अभी जो है अपना 52 वीक लो के आसपास गिरा है। इसका रिजल्ट अच्छा नहीं आया था क्वार्टर में, जिस कारण बहुत तेज़ी से बिकवाली हुई है। स्टीप फॉल देखने को मिलता है H D F C bank में, और ये फंडामेंटली बहुत ही अच्छी बैंक है। ठीक है, ये कोई सजेशन नहीं है ख़रीदने के लिए, बस एनालिसिस का एक पार्ट है, क्योंकि इसका बहुत अच्छा वेटेज क्रिएट, वेटेज क्रिएशन है इसमें Bankbees में। आज का अगर डाटा का बात करें दोस्तों तो डाटा देख लेते हैं एक बार क्या हाल है मार्केट का। तो एफ आईज़ ने फिर से जो है अठारह जन, सत्रह जनवरी को, अगर आपको याद होगा मेरी लास्ट वीडियो में, दस हज़ार का एफ आईज़ ने सेल किया था। आज फिर 9,901, मतलब 10,000 के आसपास फिर से आज सेलिंग हुई है। नौ हज़ार नौ सौ रुपये, नौ हज़ार नौ सौ एक करोड़ की सेलिंग हुई है। और जो डी आईज हैं उन्होंने करीब करीब 6,000 का आज परचेजिंग किया है। तो दोस्तों मैं बात करने वाला था, जैसे कि मैं रेगुलर बात करता हूँ रेगुलर इनकम के लिए, तो Bankbees का देखते हैं। Bankbees में सिर्फ 11 बैंक है इस टाइम पे, और Bankbees सबसे ज़्यादा वोलेटाइल ETF है, one of the most volatile ETF। और इस पे आप ट्रस्टी ETF भी है वोलेटाइल होने के साथ साथ। ये 1 ईयर का अगर हम चार्ट देखते हैं Bankbees का, तो आप देखेंगे Bankbees अनेकों बार 2 से 3% गिरता है, फिर 2 से 3% उठता है। ठीक है, आप देखते जाइए यहाँ से, इसने अनेकों मौके दिए हैं आपको रेगुलर इनकम कमाते रहने के लिए। यहाँ से फिर भागा है, ये भागा, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते हुए, क्योंकि इंडेक्स कभी भी, कोई भी इंडेक्स हो या sharemarket में कोई भी शेयर हो, कभी भी सीधा नहीं चल सकता फ्रेंड्स। आप देखते रहिए, ये दो तीन परसेंट, दो तीन परसेंट का खेल इसमें लगा रहता है। एनी टाइम ये 2-3% की मूवमेंट इसमें, एक एक कैंडल अगर आप देखोगे तो 2-2% की मूवमेंट, जो बड़ी कैंडल है 2-2 3-3% की मूवमेंट दे रखी है एक एक कैंडल में। ठीक है, तो साल भर अगर इस मूवमेंट को हम कैप्चर करना सीख जाएं अपने किसी एक सिस्टम के द्वारा, तो हम रेगुलर इनकम हमको कमाने से कोई भी नहीं रोक सकता है sharemarket में, वो भी विदाउट एनी लॉस, अगर हम सिस्टमेटिकली काम करते हैं तो।
एक एक कैंडल आप देख लीजिए कि दो से तीन परसेंट की मूवमेंट है, ठीक है। बड़ी बड़ी जो कैंडल है उन सब में दो से तीन परसेंट ये डे की कैंडल लगी हुई है, यहाँ आप चेक कर सकते हैं। तो एक एक कैंडल में ही दो से तीन परसेंट की एक एक दिन की मूवमेंट है बड़ी कैंडल्स में। यहाँ आप देखेंगे फिर भारी गिरावट हो गई है। और लॉन्ग टर्म में अगर बात करते करते हैं Bankbees की, तो Bankbees भी हमेशा से जो है ऊपर की तरफ इसकी मूवमेंट है, ठीक है। और इसने बहुत अच्छा रिटर्न्स बना के दिया है, जस्ट लाइक ए Niftybees. देखिए इसने एक साल का रिटर्न अगर आप देखते हैं तो 25% का इसका निकल के आ रहा है, 25-26% का एक साल का रिटर्न है। और अगर आप लॉन्ग टर्म में देखते हैं ऑल टाइम का चार्ट इसका, तो उसमें भी बहुत अच्छा पैसा बना के दिया है इसने अपने इन्वेस्टर्स को। तो Bankbees एक बहुत ही सेफ ETF है Swing trading करने के लिए। यहाँ से आप क्लियरली देख सकते हैं कि इसका मोड जो है एलिवेटेड मोड है, ठीक है। एलिवेटेड मोड का मतलब होता है कि आपका जो Bankbees है ये ऊपर की तरफ ही लॉन्ग टर्म में जाते हुए देखा गया है और जाएगा भी, ठीक है। देखिए एक हज़ार तीन सौ तिरसठ परसेंट का इसने रिटर्न दिया है सिंस इंसेप्शन, ठीक है। तो क्या कोई ऐसी विधि हम Bankbees में निकाल सकते हैं कि इसके जितने भी मूवमेंट है वो सारे मूवमेंट कैप्चर कर सकें, ठीक है। छोटे छोटे जितने मूवमेंट है वो सारे मूवमेंट अगर हम लोग कैप्चर करना सीख जाएं, एक भी मूवमेंट नहीं छोड़ें, तो क्या हम रेगुलर इनकम कमा सकते हैं? क्या कोई ऐसी विधि है? बिल्कुल है फ्रेंड्स। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए चलते हैं उस विधि की तरफ और जानकारी लेते हैं कि कैसे हम सिस्टम के द्वारा Bankbees की सारी मूवमेंट्स कवर करने वाले हैं और उससे हम एक रेगुलर इनकम जनरेट करेंगे, जो कि आज भी सही रहेगी और आने वाले कई दशक तक आप आराम से पैसा बना सकते हैं Bankbees में रेगुलर Swing trading करके। और इसमें भारत के टॉप मोस्ट इलेवन बैंक्स हैं, ठीक है, बड़े-बड़े। तो ये कभी भी जीरो नहीं हो सकता है क्योंकि सारे बैंक तो एक साथ जीरो होने से रहे। हाँ, इसमें उठा पटक चलती रहेगी। उठा पटक भी इसीलिए क्योंकि जो है फाइनेंस सेक्टर है, कभी कौन सा नियम लगाएंगे, कभी कौन सा नियम लगाएंगे, कभी किसी को लोन बैंक देगा तो लोन लेके भाग जाएगा, कभी बैंक को प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो इस तरीके से फाइनेंस के चीज़ें हैं, तो इसमें उठा पटक चलती रहेगी। दूसरा, ये ऑप्शन चेन ट्रेडिंग में भी एफ I D I's के द्वारा बहुत ज़्यादा फेवरेट है Bankbees, Niftybees खरीद बिक्री होने के लिए। तो इस उठा पटक इसमें हमेशा मिलती रहेगी आपको फ्रेंड्स। तो चलिए एक ऐसा सिस्टम बनाते हैं जिसमें कि अपना लॉस एकदम जीरो हो, एक भी रुपये का लॉस ना हो, और लॉन्ग टर्म के लिए उससे हम एक रेगुलर इनकम कैसे जनरेट कर सकें, उस सिस्टम को हम लोग जानते हैं। चलते हैं मेरे एक्सेल सीट की तरफ फ्रेंड्स। तो दोस्तों Bankbees का हम स्विंग ट्रेडिंग स्टार्ट करने वाले हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बार जो लोग नए जुड़े हैं मेरे चैनल पे, ETF का एक छोटा सा ट्रेडिंग कोर्स है जिसका इंक्वायरी व्हाट्सअप नंबर 6201514820 नंबर पे हाई या हेलो लिख करके आप कर सकते हैं। ठीक है, ये आने वाले मार्केट में आपको लॉसेस से बचाएगा और एक रेगुलर इनकम कैसे कमाना है मार्केट से, इस चीज़ में आपकी पूरी हेल्प करेगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो एज यूजुअल कि हमारी पोजीशन क्या है Bankbees की, उसको हम लोग ट्रैक करेंगे। Bankbees की अपनी पोजीशन क्या है ट्रैक करने के लिए बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है। यहाँ ETF का नाम लिखा हु-, लिखा हुआ है, यहाँ पे एलटीपी प्राइस डाल देना है। एलटीपी मतलब market price, last traded price. Bankbees ने अभी ईयर हाई टच किया था 493.58। ये ग्राफ के ऊपर से लेना है, ग्राफ में जो वन ईयर का आपका वैल्यू है वही चीज़ ये है। वन ईयर का वन परसेंट जो आएगा 4.94 है और इसका टू परसेंट नाइन पॉइंट एट सेवन है। तो nine point eight seven two percent का फैक्टर हम लगा देंगे। जब भी 9.87 गिरेगा हम अगली बाइंग करेंगे, जब भी 9.87 गिरेगा हम अगली बाइंग करेंगे, जब फिर 9.87 पॉइंट Bankbees गिरेगा तो अगली बाइंग करेंगे। इसका मतलब हम ईयर हाई के 2% पे हम आगे बढ़ रहे हैं, 2% ईयर हाई का लेकर के। तो हम 10 स्टेप टोटल रखेंगे इसमें ख़रीदारी करने के लिए। और क्योंकि हमने ईयर हाई का लिया हुआ है तो ये अपना 10% यानी कि 20 और 5 8% ऐसे 27-28% तक आपका आराम से कैप्चर कर लेगा, आप एकदम सेफ रहेंगे। कभी डिकेट्स वाली फॉल हो गई फ्रेंड्स, डिकेट्स में जो कि कभी 10 सालों में बहुत बड़ी फॉल आती है 60% 50%, तो हम कुछ नहीं करेंगे, हम सिर्फ वेट करेंगे। या एक्स्ट्रा कैपिटल होगा तो एक्सेल को हम लोग नीचे की तरफ और ड्रॉ करके उस हिसाब से बाइंग करते रहेंगे। अगर अपने पास अपनी जेब उस टाइम पे गवाही देगी तो, अगर जेब गवाही नहीं देगी तो हम चुपचाप बैठ के वेट करेंगे। ये है difference LTP minus year high, मतलब एलटीपी मार्केट प्राइस जो है उसको माइनस किया है ईयर हाई में से, तो माइनस छब्बीस परसेंट गिरा हुआ है अभी ईयर हाई से, माइनस छब्बीस पॉइंट नाइन्टी नाइन परसेंट। जब इसको परसेंटेज में तब्दील करेंगे तो minus five percent, five point four seven percent गिरा हुआ है। जैसे कि आपको पता है कि हाल ही में मार्केट क्योंकि बुल रन में था, सभी ETF ने अपना ईयर हाई बनाया, तो जस्ट ईयर हाई बनाने के बाद में ये एक ड्रॉप आया है minus five point four seven percent का। यहाँ तक आशा करता हूँ समझ गए आप लोग। एक बार फिर रिपीट कर दूँ, कुछ भी नहीं है, ये बहुत ही सिंपल है, ये देख के घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये हो गया आपका मार्केट प्राइस, ये हो गया ईयर हाई, ईयर हाई का एक परसेंट, एक परसेंट इसलिए लिया क्योंकि अपने को फैक्टर निकालना था दो परसेंट का, तो दो मा-, से मल्टीप्लाई कर दिया इसको। ये डिफरेंस किस लिए निकाला गया है L T P minus year high में, क्योंकि कितना पॉइंट गिरा हुआ ये तो चेक करेंगे, वो चेक करके हमने फॉल इन परसेंटेज निकाल दिया। ये एक टेंटेटिव आइडिया देता रहेगा कि हम कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं, कितना परसेंट Bankbees गिरा हुआ है, ठीक है। सिंपल है, ना करो तो भी चलेगा ऊपर वाला, ठीक है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। अब आते हैं सिंपल स्विंग ट्रेडिंग पे कैसे करना है। सबसे पहले जो आपकी कैपिटल है टेन थाउजेंड की, उसको हम लोग दस भागों में बांट लेंगे, ठीक है। एक लाख रुपया चाहिए इसको करने के लिए। अगर आपके पास पचास हज़ार है तो पाँच पाँच हज़ार रुपये को आप दस पार्टों में बांट लेंगे। अगर आपके पास में पच्चीस हज़ार है तो ढाई ढाई हज़ार को आप दस पार्टों में बांट लेंगे। एक लाख रुपये रहने से थोड़ा सा अच्छा रहता है, बिकॉज थोड़ी सी प्रॉफिट ज़्यादा समझ में आती है तो मन लगा रहता है आपका ट्रेडिंग करने में। तो एक लाख रुपये को हमने दस इक्वल पार्ट्स में बांट लिया, ठीक है। बिल्कुल वही दुकान वाला ही तरीका है। आपने दुकान खोल लिया, दस इक्वल पार्ट्स में आपने बांट लिया है, कुछ नहीं आपने किया अभी। और दस इक्वल पार्ट्स में जैसे ही आपने बांटा, आपने दुकान में एक माल ला के डाल दिया, पहला लॉट। मार्केट क्योंकि अभी छः सौ चार सौ छियासठ पॉइंट फिफ्टी नाइन पे है, तो आपने इसी पे ट्वेंटी वन यूनिट्स आएंगी, आपने ट्वेंटी वन यूनिट खरीद डाली और आप इंतज़ार करने लगे कस्टमर का, ठीक है। कस्टमर का आप इंतज़ार करने लगे। एक बार इसको पहले समझ लिया जाए कि ये क्या चीज़ है, इसको समझिए तो आपको और आसानी होगी। आपने यहाँ पे एलटीपी भरा है तो यहाँ पे एलटीपी आ जाएगा। बाइंग प्राइस का फार्मूला क्या होता है? बाइंग प्राइस फार्मूला होता है एवरेज कॉस्ट गुना यूनिट्स, ठीक है। एवरेज कॉस्ट माने किस प्राइस पे आपने कितना खरीदा है यूनिट्स, वो आपका बाइंग प्राइस हो गया, सिंपल। मार्केट प्राइस क्या होता है? मार्केट प्राइस होता है यूनिट्स गुना एलटीपी, मार्केट प्राइस, ठीक है। तो टोटल आपको इतने का पड़ा। प्रॉफिट लॉस क्या होता है? Market price minus buying price, simple formula है। नेक्स्ट बाइंग प्राइस क्या है? जैसा कि मैंने बोला, आपने जो इस एवरेज कॉस्ट पे खरीदा हुआ है इसमें से माइनस नाइन पॉइंट एट सेवन हटा देने का है, ठीक है। इतना पॉइंट जब फॉल होगा, फॉल करके देखिए फार्मूला ऑलरेडी लगा हुआ है, ठीक है। आपने चार सौ छियासठ रुपये उनसठ पैसे पे ख़रीदा है तो अगली बाइंग आपकी बनेगी चार सौ छप्पन रुपये बहत्तर पैसे पे, नौ रुपये सतासी पैसे इसमें से माइनस कर दिया है। यूनिट्स टू बी परचेज, अगली यूनिट कब खरीदनी, कितनी खरीदनी है, दस हज़ार से इसको डिवाइड कर दिया तो बाईस यूनिट्स आ रही हैं। इस बार ट्वेंटी वन यूनिट आई, एक यूनिट आपकी बढ़ गई, क्यों? क्योंकि ये कुछ सस्ता मिल रहा है आपको, तो बाईस यूनिट आने लगी। तो अभी आप क्या करेंगे, जैसे ही आपने परचेजिंग कर लिया, आप इसका एक ओ एम ओ ऑर्डर डाल के छोड़ देंगे, ठीक है। चार सौ छप्पन पॉइंट बहत्तर गुना बाईस यूनिट्स का ऑर्डर इन प्रोसेस, ठीक है, प्रोसेस में है ऑर्डर, आपने एएमओ ऑर्डर लगा करके छोड़ दिया है इसका। अब क्या होगा, आपने दुकान खोल लिया और अपने नेक्स्ट वेंडर को एक ऑर्डर भी दे दिया, ठीक है, ये वेंडर से आपने माल लगाने का ऑर्डर दे दिया। अगर ये ऊपर गया, दो कंडीशन आएंगी, ऊपर जाएगा तो यहाँ पे आपको दो सौ रुपये का प्रॉफिट दिखाई देगा। अगर आपको दो सौ रुपये का प्रॉफिट दिखाई देगा तो आप इसको सेल कर दोगे, ठीक है, सेल कर दोगे। अगर आपको दो सौ रुपये का माइनस दिखाई देगा या ये टारगेट प्राइस आपका जब क्लिक कर जाएगा तो आप इसको, आपका अपने आप ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और बाइंग आपकी हो जाएगी। जब आपकी बाइंग हो जाएगी तो ये मान के चलिए कि आपने दूसरे लॉट का भी माल खरीद लिया अपने दुकान में चार सौ छप्पन पॉइंट सेवेंटी टू, ठीक है, ट्वेंटी टू यूनिट्स आपने माल खरीद लिया अपने दुकान में। अब क्या है, थर्ड आप यहाँ पे देखोगे, फिर मार्केट अगर क्रैश होती है तो आपने फिर तीसरा लॉट खरीद लिया। बाकी कैपिटल एकदम आपका सेफ है, उसमें ना पानी लग रहा है, ना फुफुंदी लग रही है और ना वो मार्केट में कहीं फंसा हुआ आपका कैपिटल, ठीक है, ना कोई चुरा सकता है, ना कहीं से कोई प्रॉब्लम है। बैंक में आपका कैपिटल एकदम सेफ रखा हुआ है। आप तीन लॉट लेकर अभी बैठे हुए हो मार्केट में। यहाँ से अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आप प्रॉफिट बुकिंग चालू करोगे और अगर मार्केट नीचे आता है तो आप बिना डरे हुए इसको फिर खरीदते जाओगे जब तक कि आपका कैपिटल आपका गवाही देगा, ठीक है। कैपिटल कब तक गवाही गवाही देगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी प्लानिंग किया हुआ है, दस स्टेप तक कैपिटल आपका गवाही देगा। इस तरीके से आपको परचेजिंग करते जाना है और किसी भी लॉट में आप ध्यान से सुनिएगा, सेल कब करना है। बाइंग का मैं आशा करता हूं कि मैंने एकदम क्लियर कर दिया बाइंग कैसे करना है, सेल कैसे करना है ये आप समझ लीजिए। ध्यान से सुनिएगा, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये चीज़ चूक गई तो फिर दिक्कत हो जाएगी, आप लोग फिर प्रॉफिट नहीं बुक कर पाइएगा। सेल, सेल मैंने एस से मैंने सेल लिख दिया। सेल कब करना है, सेल तब करना है जब आपको ये वाला कॉलम ध्यान से दिखना है। जैसे एट प्रेजेंट मोमेंट आपको ये दोनों रो बेचना पड़ेगा क्योंकि दोनों में आपको 200 से ऊपर रुपए प्रॉफिट है। एक एक मूवमेंट अगर आपको कैप्चर करना है तो दो दो परसेंट कैप्चर करते हुए ऊपर नीचे चलेंगे, ठीक है। तो आपने चार सौ चौंतीस रुपये इसमें और दो सौ सत्रह रुपये इसमें, अगर इन दोनों को हम ऐड करें तो आपने छः सौ पचास रुपये के आसपास प्रॉफिट बुक कर लिया, छः सौ इक्यावन रुपया। छः सौ इक्यावन रुपया प्रॉफिट बुक करने के लिए आप इन दोनों के जोड़ोगे, 44 यूनिट्स को आप सेल कर दोगे, ठीक है। 44 यूनिट्स आप सेल कर दोगे तो और एक आप बनाओगे अपना ट्रैकर, कॉपी, नोटबुक या आप एक्सेल सीट बना सकते हो, वहाँ आप लिख लोगे तारीख डाल के कि भैया इस दिन मैंने छः सौ इक्यावन रुपये कमा लिया, ठीक है। और उसके बाद जैसे ही आपने इसको कमा लिया, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से क्योंकि आपने तो ये रो सेल कर दिया तो ये दोनों आपको डिलीट कर देना है, ठीक है। अगर आपने इसको जैसे ही डिलीट किया, अब आपका जो एएमओ ऑर्डर जाएगा, आफ्टर मार्केट ऑर्डर या आपका लिमिट ऑर्डर या जीटीटी ऑर्डर, जो भी आप ऑर्डर डालते हो लिमिट ऑर्डर, वो लिमिट ऑर्डर आपका ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि नीचे की तो दो रो बिक गई। फिर आपने उसको देखिए, यहाँ प्रॉफिट दिखाए ना दिखाए, क्या हो रहा है कोई मतलब नहीं है, लेकिन जब तक आपने प्रॉफिट किताबों में, किताबों से निकल करके बुक नहीं किया, तब तक वो पैसा आपके पास नहीं हुआ आया। अभी क्या आपने छः सौ इक्यावन रुपये का प्रॉफिट बुक कर लिया, इसका मतलब आप पैसा पोटली में बांध करके अपने घर लेकर के चले गए, ठीक है, वो पैसा आपका हो चुका है। अब क्या करना है, आपको फिर से खरीदना है, उसी रेट पे खरीदना है, क्योंकि आप पूछोगे सर क्या उसी रेट पे खरीदूं, पागल हूं क्या? हाँ, क्योंकि आपने प्रॉफिट बुक कर लिया है तो वो पैसा आप लेके जा चुके हैं डियर। तो आपने क्या करना है, फिर से इसी रेट पे एक ऑर्डर लगा के छोड़ना है। मैं एक बार दिखा दूं इसको, आपने ये ऑर्डर लगा के फिर से छोड़ना है चार सौ छप्पन रुपये बहत्तर पैसे का बाईस यूनिट्स के लिए, ट्वेंटी टू यूनिट्स के लिए आपने फिर ऑर्डर लगा के छोड़ना है और आपने फिर इसकी बाइंग करनी है। मान लीजिए कि आपने ऑर्डर लगाया और फिर से आपकी बाइंग हो गई यहाँ पे four fifty six point seventy two, ठीक है, ट्वेंटी टू यूनिट्स की आपने बाइंग कर ली और फिर मार्केट पहुंच गया चार सौ छियासठ पे, फिर आपने दो सौ सत्रह रुपये की प्रॉफिट बुकिंग कर ली। इस तरीके से ये खेल चलता रहेगा, एक भी जो मूवमेंट है आपका आप छूटेगा नहीं आपसे, ठीक है। जो मैंने चार्ट पे आपको गोले पार पार के दिखाए थे ना, ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके कि देखिए कैसे Bankbees मूवमेंट दे रहा है, ये सारी मूवमेंट आप कैप्चर कर लोगे। कैप्चर करने का एक ही महामंत्र है, वो महामंत्र ये है कि एक तो आपको सिस्टम बनाना है, आपने सिस्टम बना लिया। दूसरा महामंत्र ये है कि आपके पास पैसा हमेशा रेडी रहना चाहिए, ठीक है। ये पैसा आपको कहीं भी इस्तेमाल नहीं करना है। आपको क्या पता कि कब क्राइसिस आ जाए, कब रशिया यूक्रेन का वार हो जाए, कब चाइना ताइवान का वार हो जाए, कब यूएस में इकोनॉमी डाउन हो जाए, क्या हो जाए किसी को नहीं मालूम। तो ये घटनाएं घटती रहेंगी, तो आपके पास में होना चाहिए पैसा, ठीक है। पैसा होगा तो आप ये दस के दस रो कंप्लीट कर पाओगे। सिस्टम बन गया, पैसा आ गया। एक बड़े से बड़ा मंत्र और दे रहा हूँ आपको, वो क्या इंपॉर्टेंट है, वो इंपॉर्टेंट है हमेशा आपका ये ऑर्डर इन प्रोसेस होना चाहिए।
एक जैसे ही खरीदाता है वैसे ही आपको नेक्स्ट रो का ऑर्डर डाल के छोड़ देना है, ठीक है, इसका ऑर्डर डाल के छोड़ देना है। ये खरीदा गया, जैसे ही खरीद खरीद हो गया इसका तो आपको इसका ऑर्डर डाल के छोड़ देना है। अभी यहाँ पे कुछ और दिख रहा है, जब यहाँ वैल्यू पुट करोगे तो एग्जैक्ट ये दिख जाएगा, ठीक है। अभी क्योंकि आपने यहीं तक डाला है तो यहीं तक दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से आपको फिर तीसरे, चौथे रो, पांचवें रो सबका ऑर्डर डाल करके आपको छोड़ देना है। अब क्या है, बहुत सारे लोग जो हैं ये सवाल पूछेंगे कि सर आपने सारा चीज़ समझा दिया, समझ में आ गया, बाइंग सेलिंग सारी चीज़ें समझ में आ गई है, लेकिन एक कंसेप्ट है FIFO, first in first out, ठीक है, जो पहले खरीदा गया उसी को पहले बेचेगा, ठीक है। उससे आपको बिल्कुल भी रत्ती भर नहीं घबराना है, क्योंकि मैं ऑलरेडी वीडियो डाल चुका हूँ। बोलोगे तो मैं एक नेक्स्ट पार्ट लेके आऊँगा उस वीडियो को और मैं फिर प्रूफ करके दिखा दूंगा कि जो आप अपनी डायरी में प्रॉफिट नोट करोगे और जो आपके डीमेट में प्रॉफिट आएगा, जब सारी चीज़ें आप बेच के बाहर आ जाओगे तो एक पच्चीस पैसा या एक रुपया भी इधर से उधर आपका नहीं जाने वाला, ठीक है। एकदम आंख मूंद कर विश्वास करना है, क्योंकि आप यूनिट्स बेच रहे हो, एक टाइम ऐसा आएगा कि जब आपको आप ऊपर वाली यूनिट्स बेच रहे होंगे, ठीक है, तो ये नीचे वाली बेच रहा होगा, जब आप नीचे वाली बेच रहे होंगे तो ये ऊपर वाली बेच रहा होगा, ये हमेशा उल्टा चलेगा। तो उससे आपको घबराना नहीं है, आप बस अपना प्रॉफिट नोट कीजिए और इतनी ज़्यादा बारीकी में नहीं जाना है। Too much analysis leads to paralysis, ज़्यादा एनालिसिस कीजिएगा तो पैरालिसिस हो जाएगा, तो पैरालिसिस में नहीं जाना है, एनालिसिस करना है उतना ही जी कि हम रिजल्ट लेना है, इससे काम को निकालना है, काम को फंसाना नहीं है। तो मैंने जैसा आपको बताया, आप उस रो को जोड़ जोड़ के जितना प्रॉफिट हो रहा है आप उसको बेचते रहिए और अपना प्रॉफिट बुक करते रहिए। तो मैं आशा करता हूं कि मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो दोस्तों, और जो लोग नए जुड़े हैं एक बार ट्रेडिंग कोर्स करना चाहते हैं ETF का, 6201514820 नंबर पे व्हाट्सअप करके हाय हेलो करके आप इंक्वायरी कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही किसी नॉलेजफुल वीडियो में फ्रेंड्स, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care friends.